गुड मॉर्निंग सभी बागवान भाइयों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और जैसा कि आजकल अब मौसम भी अच्छा है, बिकॉज़ काफ़ी समय से सभी लोग आस लगाए बैठे थे बारिश की, तो अब पर्याप्त मॉइस्चर सॉइल में आ चुका है, तो बारिश का होना भी एक बहुत बड़ा वरदान साबित हुआ है। और बारिश बर्फबारी होना एक तरह से गॉड्स ऑफरिंग है। मैं उम्मीद करता हूँ कि भगवान की असीम कृपा दृष्टि सभी बागवान भाइयों पर बनी रहेगी और एक बागवान जो मेहनत करता है उसे उसका अच्छा रिटर्न मिलेगा, यही मेरी कामना है। तो अगर मैं बात करूँ अपने टॉपिक की, तो मेरे टॉपिक में मैं अपने जो मेरे कॉलमनार टाइप वाले पौधे हैं वे after pruning किस प्रकार दिखते हैं और हमारी प्रैक्टिस क्या रही या रहती है वो आपसे शेयर करूँगा। जो कुछ हमने सीखा है और या प्रैक्टिकल किया है वो आपसे शेयर करूँगा। Nothing is possible without practical. तो आइए मैं आपसे अपने कुछ प्लांट्स आपको दिखाता हूँ। If you will see here, यहाँ पे आप ये प्लांटेशन जो है, यहाँ जो हमारी ये प्लांटेशन है ये हमने चार साल पहले करी थी। कंट्रोल हमने किस प्रकार से किया है वो आप यहाँ देखोगे। If I explain it to you in simple language, तो एक तरह से ये जो प्लांट हमने यहाँ पे लगाए हैं या ये जो प्लांटेशन होती है इस टाइप की अल्ट्रा हाई डेंसिटी वाली, ये मान के चलिए कि ये एक ब्रांच है, एक टहनी है ये, और जिस पे क्या, जिसमें क्या हमने क्या किया है, या आप देखेंगे हमने क्या करना होता है इसमें, जो हमारी मेन ब्रांचेस, जो हमारा मेन है, ये वाला जो हमारा मेन है, इससे जो हमारी सेकेंडरी ब्रांचेस निकलती है, इसको हमने बड में कन्वर्ट करना है। और ये कोई मुश्किल काम नहीं है, आप आसानी से इसे मैनेज कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे हमने किस प्रकार से इसे मैनेज किया है। और इससे जो वुड शेविंग्स निकली है वो आप यहाँ पे देखेंगे, वो हमने यहाँ पे कलेक्ट कर ली है। जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो after pruning जो मटेरियल निकलता है, जो वुड शेविंग्स निकलती है, उसे हमने एक जगह कलेक्ट करना है और एक गड्ढा खोद के उसे उसमें डिकम्पोज करना है, ताकि आपके पास एक फर्टिलाइज़र तैयार हो पाए और पॉल्यूशन से भी हम, हाँ, पॉल्यूशन से भी हमें राहत मिल पाए। और क्योंकि जो ये वुड शेविंग्स है इसको जलाने से काफ़ी पॉल्यूशन हो जाता है, तो 80-90% केस में क्या होता है कि लोग इन वुड शेविंग्स को जला देते हैं और अपने खेतों को साफ़ करते हैं। तो आप इस प्रकार से इसे कलेक्ट कीजिए अपने वुड शेविंग्स को, जैसे कि हमने यहाँ पे किया है। अब इसको हम एक गड्ढे में डिकम्पोज करेंगे, जिससे जो ये शेविंग्स है इसकी एक अच्छी फर्टिलाइज़र तैयार हो सकती है।
हमारा ये वाला जो ऑर्चर्ड है, ये ग्रीन एप्पल का ऑर्चर्ड है एंड इन बिटवीन हमने यहाँ पे अभी लेटेस्ट में कुछ प्लांटेशन भी करी है, मैं आपको दिखाऊँगा। ये जो प्लांटेशन हमने यहाँ पे करी है, ये गाला की है। आप ये मान के चलिए कि ये हमारा मिक्स बगीचा है, गाला एंड गाला एंड ग्रेनी का। 2023 वाले सीज़न में हमने यहाँ से फ्रूट प्लग किया था। क्वालिटी बहुत अच्छी थी। ग्रीन एप्पल का हमारी हेल्थ के लिए भी काफ़ी बेनिफिट रहता है, ये तो आप जानते हैं। बर्ड फॉर्मेशन आपके सामने है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारी है बर्ड फॉर्मेशन। यहाँ से फ्रूट प्लक हुआ है, ये आप देख सकते हैं इसमें ये सारा टोटल जितना भी आपको नज़र आ रहा है ये सारा बर्ड है जो हमें इस साल फ्रूट देगा। और आपको इन प्लांट्स में गाला एंड ग्रेनी में पाउडरी मिल्ड्यू का स्पेशली आपको ध्यान रखना होता है, क्योंकि इसमें गाला एंड ग्रेनी में जो है ये पाउडरी मिल्ड्यू की काफ़ी शिकायत रहती है। कंट्रोलिंग आप यहाँ देख सकते हैं, हमने जो है क्या काटा है और उससे क्या हुआ है और फ्यूचर में हम हम जो इस प्लांट से क्या रिसीव करेंगे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। हमने किस प्रकार से जो हमारी मेन स्टेम है, ये वाली मेन स्टेम है, इससे जो सेकेंडरी ब्रांचेज है उसको हमने जो है बड में कन्वर्ट करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे हमने यहाँ कट लगाया तो ये पीछे के बड्स आप देख सकते हैं इसमें ये किस प्रकार से बने हैं, किस प्रकार से हमने सेकेंडरी ब्रांचेस को बड में कन्वर्ट किया है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। ये एक तरह से एक टहनी है जिसमें आपको मेन जो हमारा मेन जो मेन प्लांट है, जो मेन हमारा ये स्टेम है, इसके नज़दीक आपको छः से नौ इंच के दायरे में ही हमें फ्रूट लेना है। इसके नज़दीक में फ्रूट लेने से क्या होगा, एक तो आपको क्वालिटी फ्रूट मिलेगा और इसमें जो है सन पेनिट्रेशन भी प्रॉपर होगा। और जो जब सन पेनिट्रेशन हमारा प्रॉपर होगा तो फंगल जो डिसीज़ेज़ होती है वो इसमें अटैक नहीं करेगी आसानी से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसमें पिछली साल हमने फ्रूट प्लक किया था, यहाँ भी फ्रूट प्लक हुआ है, यहाँ फ्रूट प्लक हुआ है और यहाँ पे भी फ्रूट प्लक हुआ है। उसके बावजूद भी इसमें जो है बर्ड फॉर्मेशन हमारे पास हेल्थी बर्ड्स जो है इस बार भी हमारे पास अवेलेबल है। देख सकते हैं आप ये सारा जितना भी है ये फ्रूट बर्ड है सारा, और ये चार साल के प्लांट है हमारे।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने सेकेंडरी ब्रांचेस को किस प्रकार से यहाँ पे कंट्रोल किया है। तो आप भी अपने प्लांट को इस प्रकार से मैनेज कर सकते हैं। उसकी जगह पे ही अब मतलब बोलने का, कहने का मतलब ये है कि जो एक हमारा प्लांट है, उसको आप भी, उसकी जो सेकेंडरी ब्रांचेस है, उसको नैरो कर सकते हैं और इस टाइप से एक columnar plant तैयार कर सकते हैं और क्वालिटी फ्रूट ले सकते हैं प्लांट से। तो आज के लिए बस इतना ही। This is all I wanted to share with you. हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।